नमस्कार, मैं आपका दोस्त अभय कुमार। बड़ी खबर निकल रही है panchayat चुनाव से संबंधित। अभी अभी नीतीश कैबिनेट की बैठक समाप्त हो गई है और जो सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है कि पंचायत प्रतिनिधियों के कार्यों को एक्सटेंशन नहीं दिया जाएगा, यानी उनका कार्यकाल नहीं बढ़ाया जा रहा है, लेकिन सरकार बीच का रास्ता निकाल रही है। आपको बता दें कि बिहार में panchayat चुनाव को लेकर तरह तरह के कयास लगाए जा रहे थे, जिस पर आज पूर्ण विराम लग चुका है। यह बात तय हो गई है कि अब बिहार में panchayat चुनाव नहीं होने वाले हैं, लेकिन उस पर एक बड़ा निर्णय यह भी लिया गया है कि पंचायत प्रतिनिधियों का एक्सटेंशन नहीं होगा, उनका कार्यकाल नहीं बढ़ाया जा रहा है। आपको बता दें कि 18 बिंदु 18 एजेंडे पर मोहर लग चुकी है। बिहार पंचायती राज अधिनियम में कुछ सुधार भी हुए हैं और नीतीश कुमार के नेतृत्व में जो बैठक चली, मैराथन मीटिंग चली, उसके बाद पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी बाहर निकलकर सामने आए, मीडिया को बताया है कि वो कार्यकाल का एक्सटेंशन नहीं करेंगे, लेकिन बीच का रास्ता निकाले हैं और पंचायत प्रतिनिधियों को अतिरिक्त शक्तियां दी जा रही है। तो पूरी खबर को हम बताने जा रहे हैं, आपको बने रहिए ठोक तंत्र के साथ। अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आपको जैसा कि पता है कि 15 जून को त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल समाप्त हो रहा था, जिसको लेकर बिहार में तरह तरह के कयास लगाए जा रहे थे। एक अलग तरह का संवैधानिक संकट पैदा हो गया था, लेकिन आज उस संकट पर पूर्ण विराम लग चुका है पूरी तरह से। आज स्पेशल उनके लिए एक कैबिनेट की बैठक बुलाई गई थी और उसमें करीब 18 एजेंडे पर मुहर लग चुके हैं, जिसमें पंचायती राज अधिनियम 2006 के धारा 14, 39, 66 और 82 में सुधार किया गया है। उसमें सुधार संशोधन किया गया है और संशोधन के बाद जो सामने निकल के आई है कि बिहार में panchayat चुनाव तो नहीं होंगे और ना ही इन जनप्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ाया जाएगा, लेकिन इनको कुछ अतिरिक्त शक्तियां दी गई है। जैसे इनका जो है अतिरिक्त शक्ति के रूप में है कि परामर्श समिति का गठन किया जाएगा। एक परामर्श समिति का गठन किया जाएगा जिसमें जिसके सदस्य और अध्यक्ष ये जो त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थाएं हैं उनके अध्यक्ष होंगे और मुखिया जी होंगे, उसमें जिला परिषद सदस्य होंगे, बीडीसी मेंबर होंगे। इन सारे लोग परामर्श समिति का गठन जो होगा उसमें सदस्य होंगे, उन्हें कोई पद दिया जाएगा। एक अतिरिक्त जिम्मेदारी इन्हें दे दी गई थी। हालांकि आपको पता है कि लोग जो विपक्षी पार्टियां थी सरकार में शामिल जीतन राम मांझी ने मांग किया था कि इन प्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ा दिया जाए। वहीं दूसरी ओर आरजेडी और दक्षिण वामपंथी पार्टियां तो बिल्कुल आंदोलन के मूड में थी कि इन पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ाया जाए। और यहां तक कि जो सरकार में शामिल भाजपा के सांसद भाजपा के सांसद ने भी मांग किया था कि इन प्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ा दिया जाए, लेकिन आज उन सारे बिंदुओं पर आज विराम लग चुका है। हम लेके आए हैं ताजा खबर, अभी अभी आपके सामने मैं लेकर आ रहा हूं। अभी अभी जो सम्राट चौधरी ने बताया है कि अब यह ऐसा नहीं होगा कि कार्यकाल बढ़ाया जाए, कार्यकाल नहीं बढ़ाया जाएगा। नोट करने वाली बात है और यह नोट कर लीजिए कि पंचायती राज नियम धारा 14, 39 और 66 और 82 में संशोधन किया गया है। संशोधन के बाद यह व्यवस्था दी गई है कि बिहार में panchayat चुनाव तो नहीं होंगे, कार्यकाल समाप्त होने के बाद एक परामर्शी समिति का गठन किया जाएगा जिसमें इन चुने हुए जो पंचायत निवर्तमान पंचायत प्रतिनिधि हैं उनको अतिरिक्त शक्ति दिया जाएगा। तो ध्यान देने वाली बात है भाई कि सरकार जो है से बीच का रास्ता अपनाई है। दोस्तों ध्यान दीजिए, सरकार बीच की रास्ता अपनाई है, न इनका कार्यकाल को बढ़ाया है और न ही इनकी पावर को पूर्णतः समाप्त किया है। यह चर्चा चल रही थी या सुबह में यह बात चल रही थी कि आखिर पंचायतों में जब इनका कार्यकाल समाप्त हो जाएगा तो पंचायत विकास कार्य कैसे होंगे। तो दोस्तों यह पूरी निकल कर आ गई है सामने और 18 एजेंडे पे कौन कौन से मुहर लगी है इसको मेरे सामने अब आ गया है, इसको अध्ययन किया जा रहा है। इस अध्ययन के बाद आपके सामने तुरंत रखा जाएगा। हम बता दें आपको दोस्तों कि पंचायत, बीडीसी और जिला परिषद के करीब 2.5 लाख जो ऐसे पद है, 2.5 लाख जो पंचायती राज संस्थाएं के जो पद है वो कार्य कर रहे थे, उनका कार्यकाल समाप्त हो गया। तो दोस्तों यह थी ताजा अपडेट, बिल्कुल ताजा अपडेट, अभी अभी का यह अपडेट है। तो इस तरह के अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। हम आप सबसे विदा लेते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।